अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, खुश आमदीद। आपको पता है मैंने टू शर्ट्स फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे, तो एक तो बहुत ही अच्छा वाला शर्ट आ गया और ये जो दूसरा शर्ट है ये देखिए इस तरह का damage shirt रिसीव हुआ है मुझे। तो ये मैंने ऑब्ज़र्व ही नहीं किया और शर्ट्स रख लिए। अभी रिटर्न पॉलिसी ख़त्म हो गई तो क्या करें इसका। तो इसको अब हम थोड़ा सा जुगाड़ करके इसको थोड़ा सा rough करके सेट करना है। तो इसके लिए मैंने सोचा कि चलें इसका वीडियो बना दें, शेयर कर लें आप सबके भी साथ। तो ये rivil civil tape यूज़ करके हम नीचे से इसको बिल्कुल अच्छे से चिपका देंगे, उसके बाद ऊपर से rough करेंगे। इसके लिए इस तरह का एक छोटा सा कपड़े का पीस लेंगे और इसके किनारों को एडजस्ट को जो है वो आयरन करके ना सेट कर देंगे ऐसे। फिर उसके बाद इसको नीचे से rivil civil tape की हेल्प से हम नीचे की साइड चिपका देंगे। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ी सी rivil civil tape को यूज़ करते हुए यहाँ पर बिल्कुल डैमेज वाली साइड में नीचे से इस तरह से रख देंगे, ऊपर से इसको आयरन कर देंगे। तो आयरन करते वक्त इस बात का आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो है कपड़े को जो टीयर लगा है उसकी बिल्कुल ही इस तरह से थोड़ी भी खिंचाव ना आए और परफेक्ट ही दोनों साइड से जम जाए कपड़ा। और उसके बाद इस तरह से ऊपर से हमने आयरन कर लेना है। इस तरह से आयरन कर लेंगे तो ऊपर से rough करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से आयरन कर लेने के बाद यहाँ पर ज़्यादा फटा हुआ नज़र भी नहीं आ रहा है, मगर हम इसको इसी तरह से छोड़ देंगे ना तो ये नी, नीचे से ठीक रहेगा पर ऊपर से थ्रेड्स निकलते निकल सकते हैं। तो इसके लिए इस तरह से बिल्कुल वही सेम कलर का फैब्रिक बॉबिन में भी ऊपर भी हम डाल देंगे मशीन में और इसको हम rough करेंगे। तो rough करने के लिए थ्रेड डायलर जो है वो आपने 1.2 का रखना है थ्रेड लेंथ, सीम लेंथ, और इसको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से साइड बाय साइड करते हुए कपड़े को rough कर देना है ऊपर से। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा साइड बाय साइड खिसकाते हुए rough कर देंगे। तो ये क्योंकि ये कॉटन स्लब है, इसकी ऊपर से थ्रेड निकल सकती हैं वॉश करने के बाद, तो इसके लिए हमने rough कर लेना बेहतर है। rivil civil tape नीचे से चिपका देने से ये अच्छे से अटैच तो हो जाता है, पर विस्कोस रयान और क्रेप सिल्क या सिल्क वगैरह के जो फैब्रिक होते हैं वो अच्छे से अटैच हो जाते हैं, मगर कॉटन के जो हैं वो थ्रेड ज़्यादा निकल सकते हैं। तो इसके लिए इस तरह से बिल्कुल बारीकी से ये देखिए rough कर दिया है मैंने। तो आपको वीडियो कैसा लगा, ये आइडिया आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा।
और अगर आपके पास भी कोई आइडिया है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर उसके बाद हम कल वाली वीडियो में शर्ट जो है वो रेडीमेड शर्ट, उसकी फिनिशिंग ख़राब किए बगैर इस तरह की जो सिलाई लगी होती है ऊपर की साइड से, इसकी फिनिशिंग ख़राब किए बगैर किस तरह से हम शर्ट को फिटिंग कर सकते हैं सीखेंगे। तो इसकी वीडियो मैं कल अपलोड कर दूँगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस तरह की जो सिलाई होती है उसकी फ़िटिंग करना सीखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।